सी होर्स समुद्र में पाए जाना वाला एक समुद्री जीव है जो एक तरह की मचलियों की प्रजाती है जिसका आखर दिखने में खोड़ो जैसा होता है जिसके कारण इस समुद्री जीव को समुद्री खोड़ा या दर्याई खोड़ा कहा जाता है चलिए जानते हैं समुद्र में रहने वाल इस अजीब जीव के बारे में कुछ मज़ेदर तथी सी होर्स लगबक दुन्या बर के सबी समुद्र और महासागर में दिखने को मिलता है यह एक तरह की मचली ही है जिसका सीर घोड़े जैसा दिखता है जिसके कारण इस समुद्री मचली का नाम सी होर्स पढ़ गया वैसे तो यह मचली की ही प्रजाती है लेकिन इस जीव की जैदतर आदते मचलियों से अलग होती है समूत्री खोड़ा अपना ज्यादतर समय समूत्री खांस और समूत्री पहुदों के साथ पूच की कुंडी बना कर छिपका रहता है दुन्या पर में सी होर्स की लगबग 54 प्रजातिया पाई जाती है और इनका आकार 3 सेमी से लेकर 30 सेमी तक होता है नर समूत्री खोड़ा का आकार मादा से थोड़ा अलग होता है इसके पेट पर कंगारों की तरफ थेली होती है समुतरी खोड़ा का प्रजनन लगबग साल पर चरता रहता है और प्रजनन के बाद मादा अपने अंडे नर की थेली में देती है जिसको नर सेता है और इसके बाद करीब 45 दिनों बाद अंडे में ऐसे बच्चे बहार आते है नर के पेट में बनी थेली में वो करीब 50 संडे को रख सकता है समुतरी खोड़ों का विश्वा में कई सारी जगों पर काफी मातरा में सिकार किया जाता है जिनमें चीन और सिंगापूर में इसकी बहुती ज़्यादा डिमान होती है चीन जैसे देश समुतरी खोड़ों का इस्तमाल करके सकती वर्दक दवाई बनाता है मचलियों की सभी प्रजातियों में सी होर सबसे कम गती से तेरते हैं इसकी सबसे अधिकतम गती पाच फीट प्रती गंटे की नापी गई है सी होर्स एक ही समय में अपनी दोनों आखों से अलग अलग दिसा में देख सकता है सी होर्स अपनी मरजी से रंग बदल सकते हैं जिनके कारण वो सिकार से बद सकते हैं आला कि समुतर की मचलिया इन जिवों को अपना सिकार नहीं बनाती है सी होर्स गर्म पानी में रहना पसंद करता है लेकिन वे न्यूजिलेंड, कनाडा, ब्रीटन और अर्जेंटीना के ठंडे समुद्रों में भी पाए जाते उमेदे आपको समुद्री खोड़ों के बारे में ये जानकारी पसंद आई होगी यदि आपको वीडियो अच्छा लगाए तो अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें